सब कुछ सीखता हुआ व्यक्ति जब अपनी जीवन यात्रा में आगे बढ़ता है तो वो इतना कुछ जान लेने के बाद, समझ लेने के बावजूद ठहराव के अर्थ भूल जाता है। ट्रेन जब प्लेटफॉर्म से निकलती है और अपने गंतव्य की ओर बढ़ती है तो जहाँ जहाँ जंक्शन्स आते हैं वहाँ कुछ देर अधिक रुकती है और उसके बाद में पुनः आगे बढ़ती है। छोटे स्टेशंस आते हैं, वहाँ पर भी कुछ मिनटों का विराम होता है और उसके बाद में आगे बढ़ना होता है। हॉल्ट की पोजीशन कई बार फ्लाइट के साथ में रहती है। व्यक्ति लंबी दूरी की यात्रा अपने वाहन से तय करता है, तब भी वो अपने मेंटल मैपिंग के साथ में इन बातों को लेकर चलता है कि इतने किलोमीटर बाद ठहरेंगे, चाय पियेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे, वहाँ खान पान की प्रक्रिया को पूरा किया जा सकता है और उसके साथ में वो अपनी यात्रा को बताता है। परंतु स्कूल लाइफ, कॉलेज लाइफ के बाद आगे बढ़ते हुए जब वो जद्दोजहद की शुरुआत करता है अपने कामकाज की, अपनी जीवन यात्रा को बढ़ाने की शुरुआत करता है, तो वहाँ से ठहराव नामक शब्द को भूल जाता है। और इसी ठहराव नामक शब्द को भूलने की वजह से लगातार वो खुद के लिए मटेरियलिस्टिक गोल्स डिफाइन करता चला जाता है। यहाँ ये हासिल करना है, वहाँ जाकर इस ओर बढ़ना है। उस व्यक्ति विशेष से संबंध बनाने में भले ही रात के ग्यारह बजे तक रुकना पड़े, कोई दिक्कत नहीं, भले ही मन गवारा नहीं कर रहा परंतु रुके हुए हैं, संबंध बनाना है, क्या करें। वो ठहराव की यात्रा जब जीवन से दूर होने लगती है तो यकीन मानिए मन उलझने लगता है। वो कई बार स्वयं से ही प्रश्न पूछने की हिमाकत करता है कि चले किस वजह से थे, कहाँ पहुँच रहे हैं, भीतर के आनंद को ही खो बैठे हैं। आध्यात्मिक स्तर पर जो प्रगति थी वो दूर दूर तक भी नहीं है और इस भाग दौड़ में न जाने कहाँ पहुँचने वाले होंगे, कब रुकेंगे, बार बार व्यक्ति विशेष ही पूछने वाला होता है। इस समय अंतराल में प्रश्न कई बार ये भी आने लगते हैं कि सेवानिवृत्ति नज़दीक है परंतु कामकाज करना चाहते हैं, कामकाज इसलिए करना चाहते हैं कि कहीं ना कहीं फाइनेंसेस के अप्रोच है, वहाँ खुद को बिजी रखने के प्रोसेस के अलावा और प्रश्न मटेरियलिस्टिक अप्रोच के साथ में खड़े कर दिए गए। वहाँ व्यक्ति एक बार खुद से रुक कर पूछने वाला हो कि उसके उद्देश्य आखिरकार हैं क्या, वो चाहता स्वयं से क्या है, अपनी स्थितियों से क्या है, वो किस तरह का नाम चाहता है, कितना सुकून चाहता है, क्या भागदौड़ के मध्य उसको सुकून मिल रहा है। यदि वो सुकून नहीं मिल रहा है तो यकीन मानिए रुक कर एक बार पूछने की आवश्यकता है कि हम पहुंच कहाँ रहे हैं। इसी वजह से अर्थ प्रधान युग में ठहराव नामक मंत्र यदि भीतर तक जुड़ता चला जाता है तो व्यक्ति इस यात्रा को समझ पाता है काफ़ी अनुभव सहेज पाता है, स्मृतियों को अपने साथ में जोड़ पाता है और आनंद के साथ में चल पाता है। इसी वजह से हम आज जिस भी क्षण के साथ जिस भी कामकाज में हो, एक बार ठहराव स्थापित करें, उसके बाद आगे बढ़ने का प्रयत्न करें, तो काफ़ी हद तक एक स्पष्टता सामने निकल कर आ पाती है। बहरहाल इन सारी चर्चाओं के बाद और साथ हम आपके समक्ष यहाँ 19 OCTOBER 2023 का dainik rashifal लेकर उपस्थित हुए हैं। चंद्रमा की स्थितियां धनु राशि स्थान में रात्रि नौ बजकर चार मिनट से प्रवेश करने वाली होंगी। उसके पहले चंद्रमा वृश्चिक राशि स्थान में ही। ज्येष्ठा नक्षत्र स्थितियां गुरुवार है, आश्विन मास शुक्ल पक्ष चल रहा है और हम चर्चा की शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। व्यापारिक जीवन में बड़े निर्णय लेने में आज थोड़ा सा रुक कर चलें। नौकरी पेशा जीवन में फ्रस्ट्रेशन के बेसिस नज़र आ सकते हैं। मानसिक तनाव से संभल कर चलने का प्रयत्न कीजिएगा। यहाँ कम्युनिकेशन में कन्विंसिंग मेजर्स को जितना अच्छे से आप स्वयं के लिए अपना कर चलेंगे उतना अच्छा है। विदेश संबंधी कार्य में वृद्धि है। स्वास्थ्य में यहाँ आप स्टमक को रिलेट करते हुए प्रॉब्लम से सावधान रहकर चलने का पूरा पूरा प्रयास अपने लिए करते चले जाइएगा। और वहीं पर रियल एस्टेट संबंधी कामकाज में जल्दबाजी में किसी भी निर्णय को अपने साथ यहाँ आत्मसात करने की ज़रूरत नहीं है। यात्राएं टाली जाती हैं तो ज़्यादा अच्छा। मेटल संबंधी कामकाज में पॉजिटिविटी आज के दिवस में बनी रहने वाली होगी। वृषभ राशि, व्यापारिक जीवन में नई उम्मीदें सामने आ रही है। स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट पॉजिटिव है। गृहस्थ पक्ष की ओर से अच्छी खबरें मिलने की पूरी पूरी उम्मीद। टेक्सटाइल संबंधी कामकाज हो या फिर इनोवेशन को रिलेट करते हुए कोई भी वर्किंग पोजीशंस के बेसिस, वहाँ से भी आप एक अलग लेवल ऑफ पॉजिटिविटी को खुद के लिए एस्टेब्लिश करते चले जाएंगे। आर्टिस्टिक फील्ड के साथ में पॉजिटिविटी आपके साथ में बनी रहने वाली होगी। आजीविका का कोई भी नया माध्यम यदि आप विकसित करके आगे बढ़ना चाहते हैं, ये समय सारगर्भित तौर के ऊपर आपको पूरा पूरा सहयोग देता चला जा रहा है। और वहीं पर यात्राओं के साथ में अपने सरोकार पूर्णतया जोड़कर रखिएगा। आर्थिक तौर पर वृद्धि वहीं से निहित होती चली जाएगी, इसमें कोई भी रुकावट और बाधा दूर दूर तक भी मौजूद नहीं। मिथुन राशि, स्वास्थ्य के प्रति आज सजग रहने की ज़रूरत है। प्रॉपर बेस के मेडिकेशन के साथ में चलें, उसमें बिल्कुल भी लापरवाही नहीं बरतें। शत्रुपक्ष यहाँ नौकरी पेशा जीवन तथा व्यापारिक स्थितियों में शुमार रह सकते हैं।
उनसे संभलिएगा। कोई डिसाइसिव मीटिंग है, आपके साथ में फैक्ट्स नहीं है, आप कहीं ना कहीं थोड़ी सी अवस्थाओं में घिरे हुए हैं। यहाँ पेशेंस के साथ में चलने वाले होंगे। खुद की गलतियों को कई बार स्वीकार करके आगे बढ़ना अधिक व्यवस्थित क्रम रहता है, उसके साथ आप चलने का प्रयास कीजिएगा। इच्छा शक्ति का अभाव दूर दूर तक भी नहीं, मानसिक संतुष्टि आपके साथ में यहाँ बहुत अच्छे से बनी रहने वाली होगी। और वहीं पर जो व्यक्तिगत स्तर पर पुरुषार्थ की स्थितियां हैं, यानी कि जिस बूते व्यक्ति अपने कामकाज को आगे बढ़ाता है उसका प्रखर संप्रेषण आपके साथ में बना हुआ है। कमीशन संबंधी कामकाज में अभी भी थोड़ा सा रुक कर खुद को आगे बढ़ाने का प्रयत्न करते चले जाएं। कर्क राशि, स्टॉक मार्केट को रिलेट करते हुए अप्रोच के साथ में पॉजिटिविटी आपके लिए बनी हुई है। यहाँ रिसर्च संबंधी कामकाज में बेटरमेंट रहेगा। विद्यार्थी वर्ग पुनः एकाग्रता को प्राप्त करके आगे बढ़ने वाले हो सकते हैं। हायर एजुकेशन को रिलेट करते हुए अप्रोच में यदि आप किसी भी मेजर डिसीजन को अपने लिए इवॉल्व करना चाहते हैं, उस लिहाजा भी ये समय आपके लिए व्यवस्थित से व्यवस्थित अवस्थाओं को बना रहा है। भावुक होकर कोई भी निर्णय को अपनी जीवन यात्रा में रखने से बचें, तो वहीं आपके लिए यहाँ पर कुछ ऐसी सूचनाएं इंतज़ार कर रही है जो घर परिवार की ओर से हैं तथा मन को संतुष्टि के संभ्रांत स्तर के साथ में लेकर चलने वाली होगी। रियल एस्टेट संबंधी कोई भी मेजर डिसीजन यदि साथ में आ रहा है, पूरी पूरी तैयारी के साथ में आप अपनी यात्रा को बढ़ाते चले जाइएगा। कोई भी रुकावट तथा बाधा उपस्थित नहीं है। सिंह राशि, यात्राएं टाली जाती हैं तो बेहतर है। व्यापारिक जीवन में अनजान व्यक्ति के साथ कोई भी निर्णय लेने से बचें। यहाँ मन के भीतर की कुलबुलाहट नकारात्मकता लेकर आ सकती है। निर्णय में जहाँ पर भी हम अधूरेपन को देख रहे हों या प्रिसाइज कैलकुलेशन में नहीं हो, वहाँ खुद को थोड़ा सा रोक कर चलने का प्रयत्न ज़रूर हम करने वाले रहें। इस समय अंतराल में सूर्य उपासना के साथ दिवस की शुरुआत कीजिएगा। सुबह सुबह का रूटीन जितना स्ट्रक्चर्ड नोट के ऊपर रहेगा, उतनी ही पॉजिटिविटी आप खुद के लिए इवॉल्व करते चले जाएंगे। यहाँ जो भी महानुभाव टेक्सटाइल संबंधी कामकाज में तथा एक्सपोर्ट संबंधी गतिविधियों के साथ में जुड़े हुए हैं, आपके लिए शुभकारी संकेत निकल कर आ सकते हैं। परंतु माता-पिता के साथ संबंधों में छोटी-छोटी बातों में जो घर्षण निकल कर आते हैं, उससे दूर रहने की पूरी-पूरी आवश्यकताएं आपके लिए बनी हुई है। ये वो समय अंतराल है जहां लेखन संबंधी कामकाज व्यवस्थित वृद्धि आपके समक्ष रखता चला जाएगा। कन्या राशि, नौकरी पेशा जीवन में किसी भी नएपन के सरोकार को आप अपने जीवन के भीतर जगह देना चाहते हैं, उस लिहाजा ये समय अत्यधिक बेहतर तथा व्यवस्थित है। आध्यात्मिक तौर पर प्रगति है, भाग्य का सहयोग बना रहने वाला होगा। इसी वजह से बड़े निर्णय के साथ में कोई और गुंजाइश देखने की ज़रूरत ही नहीं है। मस्कुलर पेन से संबंधित समस्याओं से खुद को जितना आप सावधान रख कर चलेंगे उतनी बेहतरी खुद के लिए स्थापित करते चले जाएंगे। प्रबंधन संबंधी कामकाज में भी आपके लिए धनागमन है, यानी कि मैनेजमेंट की किसी भी मेजर डेजिग्नेशन के साथ में है, कोई और ऑफर आपको प्रमोशन के साथ मिलता है, उसको स्वीकार करके आगे बढ़ा जा सकता है। यहाँ आज मन के भीतर की स्थिरता आपको काफ़ी भाने वाली होगी। भाग दौड़ से दूर हटकर आज का जीवन आपके लिए रुचिपूर्ण स्थितियों को भी निर्मित करता चला जाएगा, जिसमें कोई भी रुकावट तथा बाधा के मार्ग दूर दूर तक भी उपस्थित नहीं है। इस एक बात को अपनाकर जरूर चलें। तुला राशि, यहाँ पारिवारिक जनों के साथ में पुनः जुड़ाव है। करियर के डिसीजंस के साथ में गृहस्थ पक्ष तथा संतान पक्ष के साथ में भी हल्की फुल्की चर्चा कर ली जाए तो अच्छा है। यहाँ पर आप मन के भीतर के भटकाव से हटकर अपनी यात्रा को आगे बढ़ाने वाले होंगे। विदेश संबंधी कार्यों में वृद्धि के प्रखर प्रतिमान आपके लिए बने हुए हैं। भाग्य का सहयोग उस स्तर पर नहीं है जैसा आप चाहते हैं, ये गौर कीजिएगा। और वहीं पर आपको स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट में भी काफ़ी हद तक संभलने की आज आवश्यकताएं रहेंगी। शत्रु पक्ष छोटी-छोटी बातों के साथ में आपको उलझाने वाले हो सकते हैं, उनसे भी दूरी बनाकर रखने की पूरी पूरी ज़रूरत आपके लिए बनी हुई है। ये प्रमुख निवेदन यहाँ करना चाहेंगे। वृश्चिक राशि, आत्मविश्वास में भरपूर वृद्धि है। संध्या समय अंतराल तक कामकाजी जीवन की जद्दोजहद के साथ में चलते हुए आप संतुष्टि के मानक अपने लिए स्थापित करने वाले होंगे। और रक्त संबंधी विकारों से पूर्णतया सावधान रहिएगा। जो महानुभाव सिचुएशनल बेसिस के ऊपर खुद को मोल्ड कर पाएंगे, आज उनके लिए सफलता और अधिक बढ़ती चली जाएगी। प्री डिटरमाइंड माइंडसेट के साथ में किसी भी स्तर की तरफ चलना ठीक नहीं है। और वहीं आप ये भी देखें कि गृहस्थ पक्ष के साथ बुनियादी तौर पर यहाँ संबंधों में जुड़ाव का ताना बाना और अच्छे से निकल कर आ रहा है। रुपए पैसे के लेन देन में सावधानी बरतिएगा। किसी डिसाइसिव मीटिंग की तरफ हैं तो फाइल आदि को चेक कर लिया जाए और उसके बाद में ही आगे बढ़ा जाए। ये काफ़ी हद तक आवश्यक स्तर आपके साथ में रहे तो बेहतरी। और वहीं ये निवेदन है आपसे कि आपने जो रूटीन अपने लिए एस्टेब्लिश करके रखा हुआ है उसमें किसी भी तरीके का गैप अब सामने नहीं आने पाए। धनुराशि, खर्चों की अधिकता आपके लिए बढ़ सकती है, तो वहीं पर स्वास्थ्य संबंधी स्थितियों में आज आप खुद को काफ़ी हद तक सावधान रखिएगा। नौकरी पेशा जीवन में शत्रु पक्ष हावी हो सकते हैं, उनसे एक दूरी बनाकर रखने की जरूरत रहेगी। जो भी महानुभाव गृहस्थ पक्ष तथा संतान पक्ष के साथ उलझने महसूस कर रहे थे, उनके लिए भी अब धीरे-धीरे समाधान की यात्रा पुनः सामने निकल कर आ सकती है। कम्युनिकेशन में किसी भी तरीके के रिएक्शन को अपने साथ रखने से बचना आपके लिए अधिक अवस्थित स्थितियां रहेंगी। और वहीं इस बात पर भी गौर कीजिएगा कि जो निर्णय लंबे समय से आपने रोक कर रखे हुए थे, वहाँ पुनः तीव्रगामी हो जाना काफ़ी हद तक बेहतर है। और वहीं पुराने संबंधों के साथ में पुनः अब जुड़ाव की अवस्थित स्थितियां रहने वाली होंगी। जो भी महानुभाव पर्यटन संबंधी कामकाज के साथ में जुड़े हुए हैं, आज आपके लिए कुछ बेहतर संकेत सामने रह सकते हैं। तो वहीं मकर राशि, यहाँ स्टॉक मार्केट संबंधी कामकाज में अटमोस्ट पॉजिटिविटी आपके लिए रहने वाली होगी। अपनी क्षमताओं पर विश्वास करके आगे बढ़ने का प्रयत्न कीजिएगा। सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में वृद्धि है। नौकरी पेशा जीवन हो या फिर व्यापारिक जीवन, छोटी-छोटी स्थितियों में खुद को अटकाने से तथा भटकाव की स्थितियों में लेकर चलने से आप बचें। जॉब में कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन मिल रही है जिसको डिकोड करने में समय लग रहा है अथवा जहां से नकारात्मकता आ सकती है, तो हम क्या प्रोएक्टिव एक्शन लेने की तरफ जा सकते हैं, ये विचार अपने साथ रखें। देखिए, वैसे तो एकादश भावस्थ चंद्रमा है, इसी वजह से जो यहाँ पर संबंधों की स्थितियाँ हैं वो आपको संभालने वाली रहेगी। भले ही कोई प्रोफेशनल लाइफ में रिलेशन डेवलप हुआ है, गृहस्थ जीवन की स्थितियाँ हैं या फिर पारिवारिक आधार, वहाँ से आप खुद को पुनः संगठित करते चले जाएंगे। दुविधाओं के सिरे काबिज नहीं है। शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि, नौकरी पेशा जीवन में जो नकारात्मकता लंबे समय से बनी हुई थी, अब वो हटती चली जा रही है। भूमि संबंधित कामकाज में बेहतरी आपके साथ में रहने वाली होगी। जो भी महानुभाव यहाँ यात्राओं से संबंधित क्रम में आगे बढ़ रहे हैं, उनके लिए भी आज का दिवस विशेष काफ़ी हद तक बेहतरी देता चला जा रहा है। कम्युनिकेशन में रिएक्टिव होने से बचिएगा। तो वहीं स्वास्थ्य में जो छोटी-छोटी स्थितियां कई बार परेशान करती है, उससे भी संभल कर चलने की पूरी पूरी आवश्यकताएं आपके लिए रहेंगी। गृहस्थ पक्ष हो, संतान पक्ष हो या फिर पारिवारिक स्थितियां, कामकाज में यदि आप उनके साथ जुड़कर कोई निर्णय लेना चाहते हैं, आज का दिवस विशेष काफ़ी हद तक सारगर्भित कहा जाएगा तथा बेहतरी के आवेदन भी आपके समक्ष लेकर आ सकता है। इसमें कोई भी तनावपूर्ण आधार आपके लिए उपस्थित नहीं है। हालांकि सुबह सुबह के समय अंतराल में विष्णु सहस्त्रनाम तथा हनुमंत उपासना के साथ में दिवस की शुरुआत करना बेहतर है।
मीन राशि, आध्यात्मिक स्तर पर जो प्रगति है वो दूरगामी निर्णय के साथ में आपको मदद करने वाली होगी। भीतर के आनंद के साथ आप यहाँ शक्ति पर्व के साथ लगातार चल रहे हैं। यात्राओं से संबंधित कामकाज अत्यंत बेहतरी आपके समक्ष रखने वाले होंगे। आत्मविश्वास में पूरी पूरी वृद्धि के वर्तमान बने हुए जो भी महानुभाव यहाँ खुद को कामकाजी जीवन के अंदर नई यात्रा की ओर लेकर जाना चाहते हैं, यानी कोई भी नई शुरुआत है, उस और अब इतना सोचने की ज़रूरत नहीं है, स्टेप लिए जा सकते हैं। करियर के फोल्ड के साथ में मेजर लेवल की पॉजिटिविटी आपके लिए एस्टेब्लिश होने वाली रहेगी। और वहीं मस्कुलर पेन तथा मौसम से संबंधित जो परेशानियां होती है, उन दोनों ही अवस्थाओं से खुद को आप जितना सजग रख कर चलेंगे उतनी ही बेहतरी स्थापित करते चले जाएंगे। इसी के साथ में यहाँ आकस्मिक धन लाभ से हम इनकार नहीं करते। घर परिवार के साथ मिलकर हायर एजुकेशन के डिसीजन को इवॉल्व करना है, उस लिहाजा भी ये समय काफ़ी बेहतर है। तो ये था 19 OCTOBER 2023 का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होने का प्रयत्न करते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।